गुरुदेव और माँ गायत्री के चरणों में कोटि कोटि नमन, आप सभी को प्रणाम। आदि शक्ति की लीला कथा की पिछली कड़ी में इस सच को स्पष्ट करते हुए कहा गया था कि निद्रा जगन माता का स्वरूप है, वो श्री हरि की चेतना शक्ति है। पुराण कथाओं के अनेकों प्रसंग कहते हैं कि विष्णु जगत के पालनहार हैं, संपूर्ण जगत उनके ही संरक्षण में पोषित होता है। जगत के संरक्षण व पालन में जब कोई बाधा या अवरोध उत्पन्न होता है तो स्वयं भगवान विष्णु से समाप्त करते हैं। ऐसे ही अवरोध मधु कैटभ के रूप में प्रकट हुए। पिछली कड़ी में ये कहा गया था कि ब्रह्मदेव ने भगवान विष्णु को जगाने के लिए उनके नेत्रों में निवास करने वाली योग निद्रा का स्तवन आरंभ किया, जो इस विश्व की अधीश्वरी, जगत को धारण करने वाली, संसार का पालन करने वाली और संहार करने वाली हैं। इन भगवती निद्रा का परिचय सभी से है। सभी जीव किसी न किसी तरह, किसी न किसी समय शयन करते हैं। ये शयन उन्हें शांति देता है, उनकी थकान को दूर करता है और उनमें नव चेतना का संचार करता है। इस सामान्य परिचय के साथ मनुष्य अपने जीवन में निद्रा का विशिष्ट परिचय पाने की कला व सामर्थ्य भी अर्जित कर सकता है। आप अपनी निद्रा को भी विशिष्ट बना सकते हैं। प्राचीन वैदिक आध्यात्मिक ज्ञान हो या आधुनिक विज्ञान हो, निद्रा की महिमा का स्तवन सभी करते हैं। आध्यात्मिक ज्ञान में निद्रा के कई रूप मिलते हैं। मोह निद्रा, स्वप्न युक्त निद्रा, सामान्य निद्रा, सुषुप्ति वाली निद्रा एवं योग निद्रा। मोह निद्रा में व्यक्ति जगते हुए सोता है। उसकी आसक्तियां, उसके सांसारिक तदात्म उसे मोह निशा में, मोह निद्रा में जकड़े रहते हैं। स्वप्नयुक्त निद्रा में व्यक्ति भले बुरे सपने देखते हुए सोता है। चित्त में, चिंतन में, चेतना में परिष्कृति हो तो स्वप्नों के माध्यम से भविष्य की आहटें और अन्य लोगों के दृश्य भी देखे जा सकते हैं। एक होती है सुषुप्ति वाली निद्रा, यानी प्रगाढ़ शयन। इसमें व्यक्ति की थकान मिटती है और नवीन ऊर्जा व नई चेतना को व्यक्ति प्राप्त करता है। योग निद्रा, निद्रा का आध्यात्मिक रूपांतरण। इसमें जागरण की भांति जागृति एवं सुषुप्ति की भांति विश्रांति रहती है।
इस अवस्था में आध्यात्मिक बोध के आयाम खुलते हैं। निद्रा के आध्यात्मिक ज्ञान की भांति आधुनिक चिकित्सा विज्ञान भी निद्रा के महत्व को समझता है। आधुनिक चिकित्सा विज्ञान का मानना है कि स्वस्थ जीवन के लिए प्रगाढ़ निद्रा की आवश्यकता होती है। उनके अनुसार सोते हुए शरीर के टूटे हुए ऊतकों की मरम्मत होती है। शरीर को ऊर्जा मिलती है जो शरीर के विकास में सहायता करती है। इसलिए चिकित्सा विज्ञान के अनुसार छोटे बच्चों को 10 से 12 घंटे की नींद आवश्यक है। युवाओं के लिए 6 से 8 घंटे की नींद भी पर्याप्त है। इससे उनके शरीर को स्फूर्ति व मन को ताजगी मिलती है। साथ ही जीवन को आवश्यक पोषण भी मिलता है। वृद्धों का कार्य अवश्य ही चार पाँच घंटे की नींद से भी चल जाता है। एक बार चित्रगुप्त ने यमराज से कहा कि जो भी व्यक्ति अपनी प्रत्येक रात्रि व रात्रि के निद्रा क्षणों को भगवत स्मरण में सिंचित करते हैं, निश्चय ही वे मोक्ष के अधिकारी हो जाते हैं। यानी यदि आप नींद में भी भगवत स्मरण करते हैं तो आपकी नींद भी जप बन जाती है, पूजा बन जाती है। आइए अब हम जानते हैं इकहत्तरवें मंत्र का साधना विधान। ये है उस मंत्र का विनियोग। विनियोग के बाद आप न्यास करें। न्यास के सामने जो मंत्र दिए हैं, उनके सामने जो अंगों के नाम दिए हैं, मंत्र बोलते हुए उनका स्पर्श करते जाएं। इस तरह से आप न्यास करें। न्यास के बाद ध्यान करें। ध्यान का मंत्र आपकी स्क्रीन पर है। उसके बाद मंत्र करें। मंत्र है ओम एम णम नमः निद्राम भगवती विष्णोर तुलाम तेजसः प्रभु नमो णम एम ओम। मंत्र का विधान वही है, दस माला गायत्री मंत्र की करें और एक माला इस सप्तशती मंत्र की करें। इस तरह से दस दिन का विधान है और उसके बाद दशांश हवन करें। आध्यात्मिक फलश्रुति है कि निद्रा का आध्यात्मिक रूपांतरण हो जाता है, यानी आपकी निद्रा आपकी पूजा बनने लगती है और लौकिक फलश्रुति है जीवन की ऊर्जा की प्राप्ति हो जाती है। गायत्री महामंत्र के साथ इस सप्तशती मंत्र की साधना धीरे धीरे साधक के चित्त पर अपना प्रभाव डालती है। इस साधना से निद्रा द्वार बनती है नई अनुभूतियों का।
इससे चेतना के आयाम खुलते हैं। निद्रा सहज में ही जीवन का पोषण रक्षण करने लगती है। स्वप्न का भी मर्म बदल जाता है। मात्र दमन की गई भावनाएँ व विचारणाएँ स्वप्न का विषय नहीं रहती। स्वप्न चेतना के उच्च आयामों का झरोखा बन जाता है। ये परिवर्तन धीरे धीरे होते हैं, परंतु होते अवश्य हैं। निद्रा sadhna का सुगम, सहज, सरल किंतु प्रभावी मार्ग है। ये इससे स्पष्ट हो जाता है। जो भी इस sadhna को करते हैं उनके जीवन की निद्रा से संबंधित समस्याएं, अनिद्रा आदि व्याधियां, बीमारियां समाप्त हो जाती हैं और वे योग निद्रा की उपलब्धि को प्राप्त होते हैं। निद्रा को यदि आप योग निद्रा बनाने चाहते हैं, आध्यात्मिक शक्तियां जागृत करना चाहते हैं नींद में, तो वो आपको इस sadhna से हो जाएगी। तो अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक करना ना भूलें।